ये आकाशवाणी है। अब आप लवली निगम से समाचार सुनिए। विदेश मंत्री डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर ने कहा है कि राष्ट्रीय_संप्रभुता बरकरार रखने के फिलीपींस के प्रयासों का भारत समर्थन करता है। मनीला में आज फिलीपींस के विदेश मंत्री एनरिक मेनालो के साथ मीडिया को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि प्रत्येक देश को अपनी राष्ट्रीय_संप्रभुता बनाए रखने और उसे लागू करने का अधिकार है। विदेश मंत्री का ये बयान दक्षिण चीन सागर में चीन के साथ फिलीपींस के समुद्री विवाद के मद्देनजर आया है। डॉक्टर जयशंकर ने कहा कि विश्व में आ रहे बदलावों को देखते हुए यह आवश्यक है कि भारत और फिलीपींस एक दूसरे के साथ और घनिष्ठता से सहयोग करें। श्रीलंका के राष्ट्रपति_रानिल_विक्रमसिंघे ने कहा है कि भारत आने वाले वर्षों में विकास का केंद्र बनेगा। कोलंबो में एक सम्मेलन में उन्होंने कहा कि डिजिटल सार्वजनिक अवसंरचना डीपीआई के क्षेत्र में भारत के विकास कार्य श्रीलंका के लिए लाभदायक सिद्ध होंगे तथा इस क्षेत्र में श्रीलंका को भारत की उपलब्धियां अपनाने की जरूरत है। इस अवसर पर श्रीलंका में भारतीय उच्चायुक्त संतोष झा ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में डिजिटल इंडिया पहल के महत्व पर भी जोर दिया। असम में भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने आज डिब्रूगढ़ सीट से नामांकन पत्र दाखिल किया। कांग्रेस सांसद और पूर्व मुख्यमंत्री तरुण गोगोई के बेटे गौरव गोगोई ने आज जोरहाट लोकसभा क्षेत्र से अपना नामांकन दाखिल किया। उधर वरिष्ठ भाजपा नेता और केंद्रीय मंत्री किरेन रिजिजू ने आज पश्चिमी अरुणाचल प्रदेश संसदीय क्षेत्र से नामांकन दाखिल किया। इसी सीट से कांग्रेस के उम्मीदवार और राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री नबाम टुकी ने भी अपना नामांकन दाखिल किया। अरुणाचल प्रदेश में दो संसदीय क्षेत्र हैं, जिनमें पहले चरण में 19 अप्रैल को चुनाव कराए जाएंगे। भारतीय जनता पार्टी ने सिक्किम में विधानसभा चुनावों के लिए नौ उम्मीदवारों की अपनी दूरी, दूसरी सूची जारी की। पेमा वांगजल रिंजिंग गंगटोक से पार्टी के उम्मीदवार होंगे और अरुणा मुंगेर नामची सिंधियांग सीट से चुनाव लड़ेंगी। भारतीय जनता पार्टी ने गुजरात, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटक और पश्चिम बंगाल में विधानसभा उपचुनावों के लिए चौदह उम्मीदवारों की भी घोषणा की। गुजरात में विजापुर से चतुर सिंह चावड़ा और पोरबंदर से अर्जुन मोढवाडिया को मैदान में उतारा है। हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति में रवि ठाकुर जबकि राजेंद्र राणा सुजानपुर से चुनाव लड़ेंगे। पंजाब में भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सुनील जाखड़ ने बताया कि पंजाब में भाजपा लोकसभा चुनाव अकेले लड़ेगी। सोशल मीडिया पर एक वीडियो संदेश के माध्यम से श्री जाखड़ ने बताया कि यह निर्णय पार्टी के वरिष्ठ नेताओं से विचार विमर्श करने के बाद लिया गया है।
राष्ट्रीय महिला आयोग ने अभिनेत्री कंगना रनौत पर कथित आपत्तिजनक टिप्पणियों के मामले में निर्वाचन आयोग से कांग्रेस प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत और पार्टी के नेता एच एस अहीर के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई करने की अपील की है। महिला आयोग के अध्यक्ष रेखा शर्मा ने सोशल मीडिया पोस्ट में कहा कि उन्होंने इस सिलसिले में निर्वाचन आयुक्त को पत्र लिखा है। इस बीच विवाद खड़ा होने पर कांग्रेस नेता सुप्रिया श्रीनेत ने स्पष्टीकरण जारी करके कहा है कि उनके Facebook और Instagram खातों तक बहुत से लोगों की पहुंच है। उन्होंने उक्त सोशल मीडिया पोस्ट हटा देने की जानकारी दी, जिसको लेकर विवाद है। भारत राष्ट्र समिति बीआरएस नेता के कविता को दिल्ली आबकारी नीति घोटाले से जुड़े धन शोधन मामले में 9 अप्रैल तक न्यायिक हिरासत में भेजा गया है। के कविता को 15 मार्च को हैदराबाद से गिरफ्तार किया गया था। आज प्रवर्तन निदेशालय की हिरासत की अवधि समाप्त होने के बाद उन्हें दिल्ली की राउज एवेन्यू अदालत में पेश किया गया। इधर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद उनके इस्तीफे की मांग को लेकर भारतीय जनता पार्टी ने आज दिल्ली में प्रदर्शन किया। भाजपा कार्यकर्ताओं ने आईटीओ से दिल्ली सचिवालय तक मार्च निकाला। आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने श्री केजरीवाल की गिरफ्तारी के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया। आज आईपीएल क्रिकेट मुकाबले में चेन्नई के एमए चिदम्बरम स्टेडियम में चेन्नई सुपर किंग्स और गुजरात टाइटंस का मुकाबला होगा। मैच शाम साढ़े सात बजे शुरू होगा। कल बेंगलुरु में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने पंजाब किंग्स को चार विकेट से हराया था। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।